बिग बॉस के घर में हुआ Nomination टास्क। कौन कौन नॉमिनेट हुआ है, चलिए आपको बताते हैं। Nomination के साथ Elimination भी हो चुका है। यहाँ पर बिग बॉस के प्रेजेंट कैप्टन और एक्स कैप्टन को मौका मिला था नॉमिनेट करने का। इन तीनों को एक एक नाम लेना था। जैसे कि ऑलरेडी मैंने आपको बता रखा है कि मुनावर, ईशा और औरा को एक एक नाम बताने थे जिसको वो नॉमिनेट करना चाहते हैं। Munawar Faruqui ने Anurag का नाम लिया, ईशा ने नाम लिया था यहाँ पर आयशा खान का, औरा ने नाम लिया था अभिषेक कुमार का। जिसके बाद बिग बॉस ने कहा कि अभी आज ही Elimination होगा, इन तीनों में से एक किसी का Elimination होगा। फिर इन तीनों ने आपसी सहमति करी और आपसी सहमति से जो Elimination हुआ है वो Anurag डोभाल का Elimination हुआ है, जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। तो Elimination Nomination एक साथ बिग बॉस ने बहुत ही चालाकी के साथ कर दिया, जो कि उन्होंने इस बार बंदूक रखी है Munawar Faruqui के ऊपर, क्योंकि उनको अच्छी तरीके से पता था कि वो किसका नाम लेंगे और मुनावर बहुत अच्छी तरीके से कन्विंस भी कर लेंगे, क्योंकि ईशा को ये काम दिया गया था कि Anurag का नाम लेकर के उनको एलिमिनेट करें, लेकिन ईशा यहाँ पर बिग बॉस की जो उम्मीद थी ना उसके ऊपर खरी नहीं उतरी। उसके बाद बाकायदा इस तरीके का Nomination आया जिसमें कैप्टन्स को मौका मिला और फिर यहाँ पर ऑन द स्पॉट Elimination भी कर दिया गया। तो बाबू भैया घर से बेघर हो चुके हैं। I hope जिनको यकीन नहीं हो रहा था अब उनको यकीन आ जाए। Thank you.